आज का हमारा टॉपिक है Robert Browning की एक बहुत ही फेमस खास पोएम my last Duchess. इस पोएम को दोस्तों 1842 में पब्लिश करवाया गया था और ये एक बहुत ही फेमस ड्रामेटिक मोनोलॉग की फॉर्म में लिखी हुई है। ड्रामेटिक मोनोलॉग एक ऐसी फॉर्म होती है जिसमें एक स्पीकर होता है, यानी बोलने वाला, और एक लिसनर होता है जो सिर्फ सुनता है, जिसका काम केवल सुनने का होता है और पूरी पोएम में वो कुछ भी नहीं बोलता। तो इस पोएम में जो स्पीकर है वो है एक ड्यूक, ड्यूक ऑफ फेरारा, और लिसनर है वो एक मैसेंजर है, शायद किसी दूसरे राजा का भेजा हुआ मैसेंजर है। दोस्तों, जो कुछ भी इस पोएम में इस ड्यूक ने बोला है उससे एक बात तो साफ होती है, उसका ये मानना है कि औरत किसी ऑब्जेक्ट की तरह होती है जिसे दबाना चाहिए, कंट्रोल करना चाहिए और किसी टूल की तरह अपने फ़ायदे के लिए उसका यूज़ करना चाहिए। और ये हालत ख़ास तौर पर Robert Browning के टाइम पर औरतों की थी। Victorian एरा में जब एक औरत राज कर रही थी, औरतों को राइट्स नहीं थे और इस ड्यूक के ज़रिए Robert Browning ने पूरे Victorian एरा पर कटाक्ष किया है। इस ड्यूक ने अपनी Duchess की पेंटिंग को जानबूझकर एक ऐसी जगह रखवाया था अपनी प्राइवेट गैलरी में जो एक पब्लिक एरिया थी, ताकि जो लोग इस महल में आए वो देखें कि ड्यूक ने कैसे एक म्यूज़ियम बना रखा है अपने महल को, एक अलग से गैलरी बना रखी है। उसका इरादा तो ये भी था कि जो नई लड़की जिससे वो अभी शादी करने वाला है, जिसके राजा का मैसेंजर यहाँ पर आया है, उसे भी वो एक अपने अचीवमेंट की तरह रखेगा। औरत उसके लिए किसी कीमती ज्वेलरी की तरह थी जिसे तिजोरी में छुपा कर रखना चाहिए और वक्त पड़ने पर पहनकर लोगों को दिखाना चाहिए। तो पोएम की शुरुआत होती है जब ये ड्यूक ऑफ फेरारा अपने गेस्ट यानी उस मैसेंजर को अपने महल की दीवार पर टंगी हुई अपनी वाइफ की, अपनी मरी हुई वाइफ की तस्वीर की तरफ इशारा करते हुए बोलता है, That's my last Duchess painted on the wall, looking as if she were alive. देखो, ये मेरी लास्ट Duchess की तस्वीर है जिसकी पेंटिंग तुम दीवार पर देख रहे हो। देखो तो यार, देखने में ऐसा लग रहा है जैसे जिंदा सामने खड़ी है। I call that piece of wonder now. मैं तो कहूँगा क्या लवली पीस ऑफ आर्ट है ये पेंटिंग। वो आगे बोलता है उस मैसेंजर से कि जिसने भी इस पेंटिंग को बनाया होगा, वो नाम भी लेता है Fra Pandolfo hands work busily a day. Fra Pandolfo ने इस पेंटिंग को बनाया था और उसने पूरा दिन इस तस्वीर को बनाने में बहुत काम किया था। उसका हार्डवर्क साफ देखते ही बनता है। एंड there she stands. देखो कैसे जान डाल दी पेंटिंग में, लगता है साक्षात सामने खड़ी है। Well please you sit and look at her. अब ड्यूक उस मैसेंजर से पूछता है, तुम खड़े क्यों हो यार, बैठोगे नहीं क्या? तुम्हारा मन नहीं कर रहा कि थोड़ी देर बैठकर आराम से इस पेंटिंग को देखूं? I set Fra Pandolfo by design.
मैंने कहा कि फ्रा पेंडोल्फ ने इस पेंटिंग को बनाया था। दोस्तों ये जानबूझकर इस नाम को दो तीन बार इस पोएम में लेता है, क्योंकि फ्रा पेंडोल्फ एक ऐसा इंसान था जो बहुत पवित्र था, औरतों को लेकर उसके दिल में मैल नहीं था, यानी एक तपस्वी टाइप का था। खासतौर पर एक ऐसे इंसान से इसने इस तस्वीर को बनवाया जो इसकी Duchess पर बुरी नज़र ना डाले। पर never at strangers like you that picture's countenance, the depth and passion of its earnest glance. ये ड्यूक इन लाइनों में खुद बोल रहा है कि ये जानबूझकर फ्रा पेंडोल्फ का नाम ले रहा है, क्योंकि तुम जैसे स्ट्रेंजर्स, मैसेंजर को बोल रहा है कि तुम जैसे strangers, strangers like you Duchess के फेस को घूरते रहते हैं और सोचते हैं कि Duchess के फेस पर इतना तेज, इतना पैशन ऑफ अर्नेस्ट ग्लैंस कैसे है। तुम जैसे स्ट्रेंजर्स समझ नहीं पाते कि फ्रा पेंडोल्फ ने इसको बनाया है, इसलिए यहाँ पे पिक्चर्ड का मतलब है पेंटेड और कॉन्टिनेंस का मतलब है face, painted face. But to myself turn since none puts by the curtain I have drawn for you but I, and seemed as they would ask me if they durst. मतलब हर कोई, मतलब कोई भी इस पेंटिंग को देखकर मेरी तरफ मुड़कर पूछने की कोशिश ज़रूर करता है, मतलब पूछना ज़रूर चाहता है अगर उसमें हिम्मत हो तो। If they डस्ट का मतलब अगर उसमें हिम्मत हो तो, कि इस Duchess के फेस पर ऐसे एक्सप्रेशंस आए कैसे। That how such a glance came there, मतलब ये Duchess के फेस पर इतना तेज आया कैसे। So not the first are you to turn and ask this, मतलब तुम पहले नहीं हो, मैसेंजर को बोलता है जो ये सवाल, जिसके मन में ये सवाल आया हो। और यहाँ पर ये जो ब्रैकेट में ये जो लाइन लिखी हुई है, इसका मतलब है कि सिर्फ ये ड्यूक ही इस पेंटिंग का पर्दा हटा सकता है, कोई और नहीं। खुद बोल रहा है कि ये पर्दा, the curtain I have drawn for you, ये जो मैंने तुम्हारे लिए पर्दा हटाया है, बट I, इसको सिर्फ मैं हटा सकता हूँ, कोई और नहीं। नेक्स्ट लाइनों में ये ड्यूक अपना दुखड़ा रोता है, बोलता है कि sir it was not her husband presence only, कि सर ये जो पेंटिंग में आपको Duchess के गालों पर जो चमक दिख रही है ना, ये सिर्फ इसलिए नहीं है कि पेंटिंग बनाते वक्त उसका हस्बैंड उसके सामने खड़ा था इसलिए वो थोड़ी खुश थी। Called that spot of joy into the Duchess cheek, मतलब Duchess के गालों पर जो लाली तुमको दिख रही है ये उसकी हस्बैंड की प्रेजेंस में नहीं थी। परहैप्स शायद फ्रा पेंडोल्फ ने कुछ उसको कॉम्प्लीमेंट दिया होगा। Fra Pandolfo chance to say, Fra Pandolfo ने पेंटिंग बनाते वक्त उसे कह दिया होगा her mantle laps over my lady's waist too much, यानी आपकी जो शॉल है, मेंटल लैप्स मतलब आपकी जो शॉल है आपकी वेस्ट पर थोड़ा ज़्यादा आ रही है, ऐसा कुछ कहा होगा। या फिर और, या फिर ऐसा कहा होगा paint must never hope to reproduce the faint half blush that dies along her throat, या फिर ऐसी कोई तारीफ की होगी मेरी Duchess की कि आपकी गर्दन पर जो लाली है, हाफ ब्लश, ये जो लाली है, ये जो कलर है, मेरा पेंट और ब्रश उसको रंग नहीं सकते, ऐसा कोई कॉम्प्लीमेंट दिया होगा।
तभी शायद ऐसी चमक आई होगी उसके चेहरे पर। आगे ड्यूक बोलता है कि ऐसी चीज़ें, ऐसी तुच्छ चीज़ें, सच स्टफ, ऐसी चीज़ें काफ़ी थी उसके चेहरे पर हंसी लाने के लिए। Such stuff was courtesy she thought as cause enough for calling up a spot of joy. आगे वो एक बहुत ही स्लो मैनर में अपनी Duchess को क्रिटिसाइज करता है, बोलता है कि she had a heart, मतलब क्या बताऊं, उसके पास एक ऐसा दिल था, how shall I say, she had a heart, how shall I say, मैं कैसे बताऊं कि उसके पास एक ऐसा दिल था, टू सून मेड ग्लैड, मतलब बहुत जल्दी खुश हो जाता था उसका वो दिल। टू इजीली इम्प्रेस्ड, मतलब बहुत जल्दी वो इम्प्रेस हो जाती थी हर किसी चीज़ से। She liked whatever she looked on, उसे हर चीज़ पसंद थी जो भी वो देखती थी, उसे हर वो चीज़ पसंद थी जिसे भी वो देखती थी। And her looks went everywhere, वो हर किसी को देख लेती थी जो भी उसका रास्ता काटे। Sir it was all one, मतलब उसे सब चीज़ें बराबर खुशी देती थी, चाहे वो मेरा दिया हुआ हीरो का हार हो, my favour on her breast, यानी मेरा दिया हुआ हीरो का हार, my favour मतलब मेरा दिया हुआ हीरो का हार जो उसके ब्रेस्ट के ऊपर था। The dropping of the daylight in the west, यानी डूबता हुआ सूरज भी उसे उतनी ही खुशी देता था जितना मेरा दिया हुआ हीरो का हार। The dropping of the daylight मतलब सूरज जो वेस्ट में डूबता है। The bough of cherries some officious fool broke in the orchard for her, अगर कोई उसे गार्डन में से कोई चेरीज तोड़कर भी ला देता था तो वो उसे देखकर भी खुश हो जाती थी। The white mule she rode with round the terrace, एक वाइट म्यूल, वाइट खच्चर पर बैठ कर के भी टेरेस पर सवारी करने से भी वो खुश हो जाती थी। यहाँ दोस्तों ये वाइट म्यूल उस Duchess की इनोसेंस और प्योरिटी को सिंबलाइज करता है। एक लाइन में वो बोलता है all and each would draw from her alike and approving speech और ब्लश एट लीस्ट, मतलब वो हर चीज़ से खुश हो जाती थी, या तो वो कुछ अच्छा बोल देती थी या फिर एक सेम सा ब्लश, एक सेम सी स्माइल दे देती थी। अब ये एक अच्छी बात थी कि वो सबको thank you बोलती थी। She thanked man good, मुझे अच्छा लगता था वो सबको thank you बोलती थी। But thanked somehow I know not how, सबकी रिस्पेक्ट करती थी, अच्छी बात थी, लेकिन मुझे ये समझ में नहीं आता था कि मेरे दिए हुए गिफ्ट की बराबरी वो किसी और के गिफ्ट के साथ में कैसे कर सकती है। As if she ranked my gift of 900 years old name with anybody's gift, मतलब ऐसा लगता था जैसे वो मेरे दिए हुए गिफ्ट, मेरी फैमिली के 900 साल पुराने नाम की बराबरी किसी के भी गिफ्ट के साथ में कर रही हो। मतलब ईगो हर्ट होता है ना। आगे वो बोलता है कि कौन उसके सामने झुकता उसे बताने के लिए कि वो गलत कर रही थी।
Who'd stoop to blame this sort of tippling वो मैसेंजर को बोलता है even had you skill in speech तुम भी इतने माहिर होगे बोलने में जितना मैं नहीं हूँ। मतलब तुम्हारे अंदर भी एक स्किल होगी कि तुम अपनी बात को घुमा फिरा कर कह सको अपनी वाइफ को, लेकिन मेरे अंदर नहीं है, वो ड्यूक बोल रहा है कि मैं उसे घुमा फिरा कर समझा सकता है कि तुम ये जो सब कर रही हो मुझे बुरा लगता है। ये बोल रहा है ना जस्ट this और that in you disgust me मुझे बुरा लगता है जो ये तुम कर रही हो। एंड here you miss यहाँ पर तुम अपनी लाइंस को मिस कर रही हो और there exceed your mark तुम अपनी हदों से बाहर जा रही हो। एक्सीड your mark मतलब तुम अपनी हदों से बाहर जा रही हो। और हो सकता है इसके बाद and if she let herself be lessoned so मतलब वो अपने आप को समझा लेती nor plainly set her wits of yours forsooth and made excuse मतलब वो खुद को बिना कोई ज़िद किए समझा लेती, बिना कोई एक्सक्यूज़ दिए मतलब वो अपने आप को बदल लेती अगर मैं उसे समझाता तो। And then would be some stooping लेकिन मेरा ऐसा बोलना ऐसा होता जैसे मैं उसके सामने झुक रहा हूँ। And I choose never to stoop और मैंने फैसला किया कि मैं झुकूँगा नहीं साला। आगे वो बोलता है ओ sir she smiled no doubt whenever I passed her oh sir जब भी मैं उसके सामने से, उसके पास से गुजरता था नो डाउट वो मुझे देखकर स्माइल करती थी। Who passed without much the same smile मतलब कोई कोई दूसरा भी उसके सामने से गुजरता था तो वो सेम सी स्माइल देती थी। मतलब मेरे लिए उसकी स्माइल कुछ अलग या स्पेशल नहीं होती थी। This grew और ये सब बढ़ता गया, बढ़ता ही गया। एंड I gave commands और मैंने ऑर्डर्स दे दिए अपने सिपाहियों को। Then all smiles stop together और सारी स्माइल्स एक साथ रुक गई। इस लाइन का मतलब ये है शायद कि इसने अपनी डचेस का मर्डर करवा दिया। There she stands as if alive और देखो, आज हमारे सामने खड़ी है ज़िंदा, एकदम जीती जागती। Will it please you rise यहाँ पर ड्यूक उससे पूछ रहा है मैसेंजर से, अब क्या बैठे ही रहोगे? खड़े हो जाओ भाई। Will meet the company below चलो नीचे चलते हैं, बाकी लोग हमारा इंतज़ार कर रहे हैं नीचे। आगे की लाइनों में वो ड्यूक उस मैसेंजर से बोल रहा है the count your master's non munificence मतलब तुम्हारा जो काउंट है, तुम्हारा जो मास्टर है, वो अपनी काइंडनेस के लिए म्यूनिफिसेंस मतलब काइंडनेस के लिए जाना जाता है। Is ample warrant that no just pretence of mine of dowry will be disallowed इन दो लाइनों का मतलब ये है, फिर तो ये भी साफ है कि मैंने जो उनकी बेटी से शादी करने के लिए अपनी दहेज की जो शर्तें रखी है, वो उन्हें भी मान लेंगे, डिसअलाउ नहीं करेंगे।
Though this fair daughter self as I avowed at starting is my object. इसका मतलब ये है, आगे की लाइन में वो बोल रहा है कि मेरा प्राइमरी ऑब्जेक्ट, मेरा स्टार्टिंग ऑब्जेक्ट तो, मेरा मकसद तो काउंट की खूबसूरत बेटी से शादी करना है, दहेज लेना ही, खुद को मतलब बचा रहा है वो। टुगेदर डाउन सर, मतलब साथ में चलते हैं ना सर, इतनी जल्दी क्या है। नोटिस नेपच्यून, आगे वो नेपच्यून का एक स्टैचू है वो दिखा रहा है कि notice Neptune the taming a sea horse, जो सी हॉर्स के ऊपर जिसको कंट्रोल करके बैठा है नेपच्यून का ये जो स्टैचू है। चलो साथ में नीचे चलते हैं, देखो उस गॉड नेपच्यून के स्टैचू को देखो जो सी हॉर्स पर बैठे हैं। ये एक रेयर वर्क ऑफ आर्ट है और इसको क्लॉस ऑफ इंसबर्ग ने खास मेरे लिए बनाया था। इसी लाइन के साथ ये पोएम तो खत्म हो जाती है दोस्तों, लेकिन इस पोएम में बार-बार ड्यूक ने उस मैसेंजर को अपनी वेल्थ और पावर दिखाने की कोशिश की है। बड़े-बड़े आर्टिस्ट जैसे कि फ्रा पेंडोल्फ और क्लॉस ऑफ इंसबर्ग का नाम लेकर कि ऐसे लोग भी मेरे लिए काम करते हैं। इस ड्यूक के पास ये जो पेंटिंग्स और स्टैचू हैं, इनसे ये अपने स्टेटस को दिखाने की कोशिश करता है। खासतौर पर इसने चेयर भी रखवाई है उस पेंटिंग के सामने कि लोग बैठकर देखें उस पेंटिंग को। वो अपनी Duchess को तो कंट्रोल नहीं कर सका, लेकिन इस पेंटिंग के ज़रिए वो कंट्रोल करना चाहता है अपने Duchess को। और पर्दे भी उसने इसलिए लगवाए हैं ताकि ये खुद तय करे कि इसकी पेंटिंग को किसके सामने स्माइल पास करनी है, किसके सामने नहीं करनी है। उम्मीद करता हूँ आपको ये पोएम समझ में आई होगी और अच्छी भी लगी होगी।